नमस्कार दोस्तों, मैं शिव कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS चैनल में। तो हम लोग देख रहे हैं microsoft office Word. तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने ये जो डिजाइनिंग वाला ऑप्शन था, टेबल कैसे ड्रॉ करना है, टेबल बना के, और उसके अंदर जो डिजाइन वाला ऑप्शन था वो हम लोगों ने देख लिया था। और एक चीज़ और मैंने बताया था कि ये टेबल टूल के अंदर जो डिजाइन और लेआउट वाला ऑप्शन तभी खुलेगा जब आप टेबल के अंदर होंगे। अगर टेबल सेलेक्ट नहीं है तो वो ऑप्शन नहीं आएगा, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और जो मैंने पहले बताया क्लिपबोर्ड, फॉन्ट, पैराग्राफ, स्टाइलिंग, ये सारे जो वीडियो बनाए हैं आप उसको देखेंगे और आपने देख लिया तो अच्छी बात है, क्योंकि अगर आपने ये देखा है तो आपको आगे जो बताएंगे वो सरल लगेगा और आसान लगेगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे आता है हमारा जो टेबल था उसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम लोगों ने ये डिजाइनिंग के अंदर जो था, तो हम लोगों ने यहाँ पे जो बॉर्डर स्टाइल लाइनिंग हम लोगों ने देख लिया था। तो हम लोग अभी क्या करते हैं, लाइन को नॉर्मल ले लेते हैं, नहीं तो अगर हम अगली बार कभी भी ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा कि वो इसी तरीके से ड्रॉ होने वाला है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इसको नॉर्मल कर लेते हैं। ये जो हमारी लाइन है वो नॉर्मल हो चुकी है, पेन का कलर ब्लैक है, ये बिल्कुल सिंपल है। देखिए एक बार ड्रॉ करके आप देख सकते हैं। तो ये हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, ये अप्लाई करते हैं लेआउट के अंदर। इसको हम लोग डिजाइन करने से पहले थोड़ा हम लोग ये देख लेते हैं कि जो हमारा ये लिखा हुआ है, ये हम लोग इसको थोड़ा फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं कि जो टेक्स्ट है उसका डिज़ाइन हम लोग चेंज करना चाहते हैं। तो हम लोग जैसे होम में पढ़े हुए थे कि हम इसका जो डिज़ाइन है कहाँ से चेंज करेंगे, यहाँ से ये फॉन्ट स्टाइल है, इसका फॉन्ट चेंज कर लेते हैं। फॉन्ट जो है तो हम लोग टाइम्स न्यू रोमन ले लेते हैं, सुपर स्टाइल स्क्रिप्ट ये ठीक नहीं लग रहा, फिर स्टाइल वाला इसी को लेते हैं। ठीक, तो हम लोगों ने टाइम्स न्यू रोमन ले लिया। इसका जो साइज है थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और सेंटर में कर लेते हैं। सेंटर पे ये क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि हम लोग अभी ये टेबल सेलेक्ट है, टेबल के अंदर हम लोग सेंटर में ला रहे हैं। अगर हम लोग टेक्स्ट करेंगे तो हो जाएगा, एक एक, एक टेक्स्ट अगर करना चाहते हैं तो। अभी हम लोग इसको इतना छेड़ कर नहीं कर रहे हैं, हम लोग बस इसको यहाँ पे जो फॉन्ट साइज था उसको बड़ा कर लिए हैं और ये नॉर्मल थोड़ा बड़ा दिखने के लिए हमने ट्राई करा है। फिर आगे बढ़ते हैं तो हम लोग जो डिज़ाइन था वो कवर कर लिए थे। अब हम लोग लेआउट वाला देखने वाले हैं। तो लेआउट के अंदर देखिए पहला आता है सेलेक्ट। सेलेक्ट क्या होता है, आप सेलेक्ट जैसे हम लोग यहाँ पे ऐसे ही एक टेबल सेलेक्ट कर रहे हैं, एक बॉक्स सेलेक्ट कर रहे हैं, दो तीन बॉक्स सेलेक्ट कर रहे हैं, ऐसे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से सेलेक्ट वाला ऑप्शन यूज करते हैं। सेलेक्ट सेल से मतलब क्या है कि एक सेल सेलेक्ट हुआ, केवल ये वाला बॉक्स सेलेक्ट सेल मैंने करा, एक बॉक्स ये वाला सेलेक्ट हो चुका है। ठीक, ऐसे सेलेक्ट सेल में आप कर करके ये एक एक बॉक्स सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे है, इसको सेलेक्ट करना है तो हमें एक बॉक्स सेलेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही थी, हम लोग ने क्या करा, यहाँ पे सेलेक्ट पे गया और सेलेक्ट सेल में कर दिया, तो ये इरफान वाला जो सेल है वो सेलेक्ट हो चुका है। ठीक, इसको मैं इग्नोर कर देता हूँ, ना इग्नोर, ठीक है। तो ये हो गया। आप देखिए यहाँ पे सेलेक्ट के आगे आता है सेलेक्ट कॉलम। कॉलम क्या होता है, ये जो हमारा ये कॉलम होता है, यहाँ पे ऐसा ऐसा ये कॉलम होता है, ये रो होता है। तो कॉलम सेलेक्ट करना है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट पे जाएंगे और ये सेलेक्ट कॉलम में करें। ये जो कॉलम था हमारा सेलेक्ट हो चुका है। ऐसे हम लोग चाहते हैं कि जो ये रो है वो सेलेक्ट होना चाहिए, तो हमने क्या करा, सेलेक्ट पे गए और ये सेलेक्ट रो में कर दिया। देखिए ये सेलेक्ट रो हो चुका है। तो इस तरीके से ये रो सेलेक्ट हो सकता है और रो ये कॉलम सेलेक्ट कर सकते हैं आप। बाकी आप क्या कर सकते हैं, ऐसे कहीं भी ऐसे लेके और ड्रैग करेंगे, जितना आप ड्रैग करेंगे उतने उतने टेबल जो है वो बॉक्स के जो सेल है वो सेलेक्ट होते जाएंगे। ठीक है, तो अभी आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सेलेक्ट के अंदर आता है select table, select row, select column. तो टेबल सेलेक्ट करना तो आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे तो ही पूरा टेबल सेलेक्ट हो जाएगा, या फिर आप सेलेक्ट से जाके सेलेक्ट टेबल पे करेंगे तो भी हो जाएगा। तो सेलेक्ट समझ में आया होगा। फिर आता है यहाँ पे व्यू ग्रिड लाइन। ग्रिड लाइन क्या होती है, जो लाइन होती है अगर आपको दिख नहीं रही, जैसे कि यहाँ पे एक टेबल बनाया गया है, इस टेबल के अंदर लाइनें जो है वो दिख नहीं रही, बाकी यहाँ पे सेल है और बॉक्स सब बना हुआ है, ये एक बॉक्स है, ये दूसरा सेल है, तीसरा सेल है, पर हमें लाइन दिख नहीं रही। अब हमें इसमें एंट्री करना है तो हमें क्या होगा, समझ में आने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे टेबल को और व्यू ग्रिड लाइन में कर देंगे। तो जो हमारी टेबल है उसके अंदर अगर लाइन नहीं दिख रही तो हमें लाइन दिखने लग जाएगी, ताकि हम लोग समझ जाएं कि ये एक सेल है, एक सेल ये है, एक सेल ये है। ठीक है, और जैसे ही काम हो जाए तो आप इसको व्यू सेल पे क्लिक कर देंगे तो वापस हट जाएगा। प्रॉपर्टी में जाएंगे तो क्या होगा कि जितना भी हमारा टेबल है उसके जो डिजाइनिंग की गई है सेंटर लेफ्ट राइट वो सारा हमें शो होगा। रो में कैसा है, कॉलम में कैसा किया गया है, सेल में क्या कैसे हमने पूरी जो डिजाइनिंग करा है वो प्रॉपर्टी यहाँ पे दिखेगी। यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे टेबल का सेंटर में लाना राइट में। बाकी हम लोग इसको यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम लोग इसके अंदर से यूज करेंगे तो हमें आसानी होगी और सिंपल तरीके से हम लोग समझ जाएंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आता है यहाँ पे ड्रॉ। ड्रॉ में क्या होता है, एक तो ड्रॉ टेबल है, एक इरेज टेबल है। तो ड्रॉ टेबल करके देख लेते हैं। ड्रॉ टेबल में क्या होगा कि आप टेबल के अंदर कोई लाइन खींचना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे हमें एक लाइन खींचना है बीच से, ताकि हम लोग क्या कर सके, कुछ रोल नंबर डाल सके। तो हमने यहाँ पे एक ऐसा लाइन खींचा और यहाँ पे ये एक लाइन बन चुकी है। अब इस पर हम लोग खाली जगह में पहले क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग एंट्री कर सकते हैं, जैसे कि roll number, roll number, roll number डाल देते हैं। अजय का डाल देते हैं वन, पूजा का डाल देते हैं ट्वेंटी सिक्स और इरफान का डाल देते हैं ट्वेंटी सेवन और शिवम का डाल देते हैं सेवेंटी थ्री, क्योंकि एस जो है बहुत लेट आता है। तो हमने क्या करा, एंट्री कर दिया, रोल नंबर डाल दिया। तो इस तरीके से अभी क्या कर सकते हैं आप, डिजाइन ये लेआउट के अंदर जो ये ड्रॉ टेबल है तो आप जितना चाहें ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। एक लाइन में चाहें तो एक सेल में ड्रॉ कर सकते हैं, बीस से जितने लाइन चाहें आप उतना ड्रॉ करेंगे तो ये ड्रॉ होता जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, टेबल को ड्रॉ कर सकते हैं, लाइन एक एक करके ऐसा, फिर ऐसा, जिससे आप चाहें इसको ऐसा ऐसा ये ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये ड्रॉ हो गया। फिर आता है यहाँ पे इरेज। इरेज जैसे हमने कोई लाइन एक्स्ट्रा खींच दी है, जैसे यहाँ पे हमने ड्रॉ टेबल यूज करा और यहाँ पे हमने क्या करा, एक और ये दो, ये तीन, ये तीन लाइनें हमने एक्स्ट्रा में खींच दी, इसकी ज़रूरत नहीं थी फिर भी हमने खींच दिया। अब हमें क्या करना है, इस लाइन को डिलीट करना है। तो हमें डिलीट करने के लिए बहुत वो रहेगा, हम कैसे डिलीट करें, इधर इधर तो खिसक रही है पर डिलीट कैसे होगी। तो डिलीट करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे टेबल के अंदर गए और लेआउट पे गए, इरेजर पे गए और इरेजर द्वारा हमने ये क्या करा, यहाँ पे क्लिक कर देखिए जैसे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी लाइन या टेबल को आप डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। आगे बढ़ते हैं, फिर आगे आता है डिलीट का नया ऑप्शन। ये यहाँ पे क्या था, इरेज कर रहे थे हम लोग, एक लाइन को मिटा रहे थे। अब आता है डिलीट। तो डिलीट क्या होता है, किसी भी आप एक सेल को डिलीट कर सकते हैं। इस बॉक्स को जैसे मुझे डिलीट करना है तो हमने क्या करा, डिलीट सेल में करा। तो यहाँ पे एक बॉक्स खुलता है, आपको ध्यान रखना है कि इसमें क्या क्लिक किया रहा है, जैसे शिफ्ट सेल लेफ्ट, तो ये जो लेफ्ट साइड वाला से ये शिफ्ट सेल लेफ्ट, तो क्या होगा कि इधर के जो डिलीट हो जाएगा तो ये वाला सेल कहाँ चला जाएगा, इधर लेफ्ट साइड आ जाएगा। अगर मैं इस सेल को डिलीट करूंगा तो ये दोनों सेल किधर आ जाए, लेफ्ट साइड में आ जाए। तो अगर आप ऐसा ऑप्शन यूज करना चाहते हो तो ये हो जाएगा शिफ्ट सेल अप। अप का मतलब क्या है कि ये जो सेल है इसके नीचे जो वाला जो सेल है वो ऊपर आ जाना चाहिए। ठीक, डिलीट इंटायर रो से क्या होगा, पूरा का पूरा ये जो रो है वो डिलीट हो जाएगा। डिलीट इंटायर कॉलम से क्या होगा, पूरा का पूरा कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, डिलीट सेल लेफ्ट और क्या कर रहे हैं, शिफ्ट कर देना है सेल को लेफ्ट। ये मैंने क्लिक करा तो इधर नेम वाला जो कॉलम था वो क्या होगा, शिफ्ट हो चुका है लेफ्ट साइड में। कंट्रोल जेड करेंगे तो ये वापस आ जाएगा। फिर अगला ऑप्शन यूज करके देखते हैं। फिर आता है डिलीट कॉलम। कॉलम क्या होता है, जो ये कॉलम होता है, अगर मैंने डिलीट कॉलम में करा तो क्या होगा, देखिए कॉलम जो थे एक रोल नंबर वाला वो डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो कॉलम है उसको डिलीट कर सकते हैं। फिर आता है डिलीट रो। रो क्या होती है ऐसा, तो अगर मैं कहाँ पे हूँ, ये इस वाले रो पे हूँ, अगर मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे गया डिलीट रो। देखिए ऊपर का जो रो नेम रोल नंबर वाला जो हेडिंग वाला ऑप्शन था वो क्या हो चुका है, डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो हेडिंग है उसका वो डिलीट कर सकते हैं, मतलब रो और कॉलम डिलीट कर सकते हैं। अगर आप डिलीट टेबल में करेंगे तो पूरा पूरा टेबल डिलीट हो जाएगा। देखिए पूरा का पूरा टेबल डिलीट हो चुका है। कंट्रोल जेड करेंगे तो वापस आ जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, डिलीट वाला ऑप्शन जो है वो यूज कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ता है तो हाँ बढ़ते हैं तो यहाँ पे आते हैं इंसर्ट वाला ऑप्शन। इंसर्ट के अंदर देखिए यहाँ पे तीन से चार ऑप्शन, इंसर्ट एबव आता है, इंसर्ट बिलो लेफ्ट और राइट सेंटर, सेंटर नहीं सॉरी राइट साइड। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इंसर्ट एबव, एबव में क्या करेंगे तो ऊपर हो जाएगा। जैसे ये मैं यहाँ पे ऊपर एक और टेबल में जो है तो सेल ऐड करना चाहता हूँ, तो मैंने ये मतलब रो ऐड करना चाहता हूँ, मैंने ऊपर क्लिक करा, देखिए यहाँ पे एक रो ऐड हो चुका है। बाई चांस मुझे कहाँ चाहिए, यहाँ पे चाहिए, मुझे वन जो लिखा हुआ है अजय वाला रो है इसके ऊपर चाहिए एक, तो हमने इंसर्ट एबव में करा, देखिए इसके ऊपर आ चुका है सेम टू सेम, आपको इतना कोई ड्रॉ करने की जरूरत नहीं पड़ी। इंसर्ट बिलो करेंगे तो क्या होगा, नीचे ऐड होगा। जैसे मैं चाहता हूँ कि चार के नीचे ये जो चौथा नंबर है इसके नीचे एक और ऐड होना चाहिए, तो मैंने क्या करा, इंसर्ट बिलो कर दिया, बिलो कर दिया तो एक ऐड हो चुका है। अब चाहे तो हम लोग इसमें एंट्री कर सकते हैं नॉर्मल। तो एंट्री करने के लिए हमें मैंने लिख दिया फाइव और यहाँ पे लिख दिया एट्टी टू और यहाँ पे नाम लिख देते हैं, नाम लिख देते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं हम लोग, इसका सोनू लिख देते हैं।
ठीक, तो ये ऐसा आप क्या कर सकते हैं, एंट्री कर सकते हैं। और इसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं। आ, फिर देखते हैं आगे क्या आता है। आगे आता है यहाँ पे इंसर्ट लेफ्ट साइड। लेफ्ट कौन सा है, ये साइड है, जो इधर का साइड होता है उसको लेफ्ट बोलते हैं, इधर जो है वो राइट होता है। तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे सोचते हैं कि इन दोनों के बीच में आ जाए, मतलब जो रोल नंबर है उसके बगल में, मतलब लेफ्ट साइड में एक जो रो है वो आ जाए, सॉरी कॉलम है वो आ जाए। तो हमने क्लिक करा, देखिए यहाँ पे एक कॉलम आ चुका है, इस साइड का जो कॉलम था वो आ चुका है इस तरीके से। और अगर मैं यहाँ पे जाके लेआउट के अंदर अगर मैं कहूँ राइट साइड में, राइट साइड क्या होगा, इस साइड, तो जो रोल नंबर है उसके राइट साइड में ऐड होना चाहिए। तो मैंने क्या करा, ये क्लिक करा, देखिए राइट साइड में ऐड हो चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, सेल को left side right up down जैसा आप चाहें वो फ्लो आप कर सकते हैं। फिर आगे आता है यहाँ पे मर्ज सेल आता है। मर्ज का क्या है कि जो दो सेल हैं मिला के आप एक सेल बनाना चाहते हैं। जैसे मैं यहाँ पे गया और एक नीचे ऐड कर देते चलिए, तो मैंने क्या करा, यहाँ पे सेल जो है उसको ऐड कर दिया नीचे। अब मैं चाहता हूँ कि ये दो मिलके क्या होना चाहिए, एक सेल होना चाहिए, तो ये अलग अलग हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे मैंने क्या करा, मर्ज सेल कर दिया ये, तो अब दोनों मिलके एक सेल बन चुका है। कंट्रोल जेड करके वापस देख लेते हैं, यहाँ पे एक लाइन बनी है, हम चाहते दोनों ये सेल मिलके एक सेल बन जाए, तो हमने क्या करा, ये एक सेल बना दिया। सेल किसको बोलते हैं, जो बॉक्स होता है उसको सेल बोलते हैं। दो बॉक्स मिला के हमने एक बॉक्स बना दिया, तो क्या हो गया, ये मर्ज हो गए, एक सेल बन चुके हैं। इस तरीके से होता है। फिर आता है Split cell. Split cell क्या होता है कि आप एक सेल को बांटना चाहते हैं किसी और बाकी सेल में, तो कैसे बांट सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि ये जो दो सेल हैं इनको बांट दो, हमें तीन पार्ट में होना चाहिए। तो हमने क्या करा, Split सेल में गया और मैंने क्या करा, इसको जो कॉलम है मैंने एंट्री करा यहाँ पे चार, तो चार की जगह मैं इसको कर देता हूँ तीन, और जो रो होना चाहिए वो एक ही होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे करा और देखिए यहाँ पे ये कितने में बढ़ चुका है, तीन में बढ़ चुका है। अब मैं चाहता हूँ ये वाला जो सेल है वो क्या होना चाहिए, पांच पार्ट में बढ़ना चाहिए। तो मैंने क्या करा, Split सेल में गया और इसको मैंने यहाँ पे फाइव लिख दिया और ओके कर दिया। तो देखिए यहाँ पे one two three four five part में बढ़ चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पार्ट में बांट सकते हैं। तो ये समझ में आया होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मर्ज समझ में आया, Split सेल आया। अब यहाँ पे स्प्लिट टेबल आ रहा है, तो हम चाहते हैं कि यहाँ तक थ्री नंबर तक ठीक है, और जो चौथे से लेके यहाँ पांचवा छठवां नंबर है ये क्या होना चाहिए, एक नया टे-, नया टेबल बन जाना चाहिए। तो मैंने Split सेल में करा, देखिए यहाँ पे क्या है कि वन टू तक है और थ्री से लेके आगे जितना भी था वो अलग टेबल बन चुका है। मैं ऐसे ही चाहता हूँ कि यहाँ पे फोर तक रहे, आ, मतलब ये थ्री तक रहे और बाकी जो है तो वो हट जाए। तो मैंने क्या करा, यहाँ पे लेआउट में गया और Split टेबल में कर दिया, तो थ्री तक है, बाकी जो टेबल था वो अलग हो चुका है। अब इस टेबल को हम लोग अलग डिजाइन कर सकते हैं, इस टेबल को अलग डिजाइन कर सकते हैं। तो समझ में आया होगा आपको जो जो मैं बता रहा हूँ। तो आपको वीडियो पुश कर करके या फिर अगर आपने कहीं ऑफलाइन डाउनलोड करके रखे रखा है तो आपको क्या करना है, एक एक करके आपको काम भी करते जाना है, देखते जाना है और करते जाना है। एक ऑप्शन आपने देखा मर्ज करने वाला, तो मर्ज वाला टेबल बना के आपको मर्ज कर करके देखना है। और जैसे रो एंड कॉलम वाला ऑप्शन था उसको बना के देखना है, टेबल कैसे डिलीट करना है, सबको आपको प्रैक्टिस करते जाना है मेरे साथ साथ, वरना आपको ध्यान नहीं रहेगा। ठीक, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे आता है यहाँ पे Cell size. मर्ज सेल समझ में आया नहीं आया तो आप कमेंट करके हमारा व्हाट्सएप टेलीग्राम नंबर में पूछ सकते हैं। तो अब क्या कर रहे हैं हम लोग, सेल को साइज जो है, सेल साइज क्या करते हैं, बढ़ाते घटाते हैं। तो हमने क्या करा, सेलेक्ट कर लिया सेल। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, बढ़ाते और घटाते हैं। तो क्या करते हैं, यहाँ पे बढ़ा लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक सेल यहाँ पे लिया और इसको बढ़ाते हैं। सॉरी अभी सेलेक्ट नहीं हुआ, ये मैंने सेलेक्ट करा। अब इसका जो साइज है हम लोग बढ़ाते हैं। फर्क क्यों नहीं दिख रहा है, ओ सॉरी अचानक से हो रहा है। यहाँ पे मैं इसका जो साइज है इसको कर देता हूँ ट्वेल्व ट्वेंटी टू करके देखते हैं। ट्वेंटी टू में ये तो नीचे चला गया, ट्वेंटी टू ज़्यादा हो गया है, इसको हम लोग कम करते हैं। देखिए ये जितना ये इसको मैं कर देता हूँ फाइव, देखिए तो फाइव में इतना हो रहा है। तो ये आप क्या कर सकते हैं, जो सेल है उसका जो हाइट है वो बढ़ाने के लिए हाइट, ठीक, हाइट जो है ये ऐसा हाइट बढ़ा सकते हैं और हाइट घटा सकते हैं। ठीक, अभी मैं इसको क्या कर देता हूँ, जीरो कर देते हैं और इंटर, तो जितना था उतना हो चुका है। ऐसे आप विड्थ बढ़ा सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये सीरियल नंबर का जो बॉक्स है वो कम है, तो हम इसको चाहते हैं कि जो इसका जो विड्थ है ये बढ़ जाए। देखिए यहाँ पे बढ़ रहा है, ये ऐसा क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि हम लोगों ने केवल एक सेल सेलेक्ट करा। अगर हमने पूरा यहाँ पे ये पूरा रो जो है हमने सेलेक्ट कर लिया होता कॉलम, अब हम बढ़ाएंगे तो पूरा पूरा कॉलम बढ़ेगा। अगर हम लोग पूरा का पूरा अगर रो सेलेक्ट कर लेते हैं और बढ़ाएंगे तो क्या होगा, पूरा पूरा रो बढ़ेगा और घटेगा। ठीक, ये मैंने गलती कर दी। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप जो लेआउट है आप उसका साइज बढ़ा सकते हैं, सेल का साइज बढ़ा और घटा सकते हैं। आपको बस सेल का जो है उसको सेलेक्ट करना है। ये मैंने सेल सेलेक्ट कर लिए दो, अब मैं इसको बढ़ा घटा सकता हूँ। ठीक है, तो ऐसा आप बढ़ा के और घटा के जैसा जैसा चाहे आपको डिजाइन करना है वो आप कर सकते हैं। अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आए तो हमसे आप पूछ सकते हैं। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारा टेबल है उसको पूरा सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे देखिए ऑटो फिट करके आ रहा है। तो ऑटो फिट कंटेंट भी करेंगे तो क्या होगा कि जो हमारा जो लिखा हुआ है उसके हिसाब से वो ऑटोमेटिक सेल का जो साइज है वो छट, मतलब छोटा या बड़ा हो जाएगा। जैसे हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ से मैनुअली कर रहे थे, टिक टिक करके बड़ा कर रहे थे, चेक कर रहे थे कितना साइज बड़ा छोटा होना चाहिए। पर यहाँ पे क्या होगा कि हमारा जो सेल का साइज है वो क्या होगा, ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा जितना बड़ा हमारा टेक्स्ट का साइज है। तो चलिए हम लोग करते हैं ऑटो फिट कंटेंट पे। देखिए ये वो हमारा शिवम था, सबसे बड़ा टेक्स्ट था, इसके अंदर देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक फिट हो चुका है कंटेंट जो था। और ऐसे अगर हम चाहें तो जो हमारा ये कहने का मतलब है हम चाहते हैं कि जो टेबल है वो पूरे पेज में आना चाहिए। अब इतना पेज बेकार हो रहा है तो हमें क्या मतलब, तो हम लोग चाहते हैं कि जो टेबल है वो इस पेज के फुल में आना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑटो फिट विंडो में करेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा पेज है यहाँ से चालू हो रहा है और यहाँ से चालू हो रहा है। तो ये हमारा जो पेज है उसके अंदर। फिर ऑटो फिट विंडो के बाद आता है ऑटो फिक्स्ड कॉलम विड्थ। तो ये क्या होता है कि जो हमारी कॉलम होती है, जो हमारा कॉलम है, ये दिखा देता हूँ कहाँ गया, ये हमारा जो कॉलम है ये, तो इसका अगर कभी लंबाई चौड़ाई ज़्यादा हो रही है, कहीं इधर से उधर जा रहा है, कोई लाइन इधर हो रही, तिरछी हो रही, टेढ़ी हो रही, तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं ऑटो फिक्स कॉलम विड्थ। तो क्या होगा कि ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगी कि ये जो कॉलम है उसकी कहीं बीच में अगर यहाँ लाइन खींची है तो वो उसको सॉल्व कर देगा। फिर अगला आता है हमारा अलाइनमेंट। <clears throat> तो अलाइनमेंट कैसे होता है, यहाँ पे हम लोग इस टेबल में अप्लाई करके देखते हैं। इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, हम लोग इस पे अप्लाई करते हैं क्योंकि नीचे जा रहा है अगर हमारा टेबल, इस पे अप्लाई करके देखते हैं, सब काम एक ही जैसा है। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा टेबल बना हुआ है, एक कैलेंडर है, तो इस कैलेंडर में हम लोग अप्लाई करके देखते हैं। तो कैलेंडर में कैसे देखिए, अगर मैं इसको इधर कर दूंगा तो देखिए सारा टेक्स्ट जो है इस साइड चला गया। ठीक, यहाँ पे आपको ध्यान दिख रहा होगा कि हमारी जो टेबल है उसकी ये लाइनें हैं। थोड़ा अगर हम इसका लाइन का जो विड्थ है उसको बढ़ा देते हैं, डिजाइन में गए, कलर जो है इसको हम लोग ब्लैक कर देते हैं और बॉर्डर में जाके ऑल बॉर्डर कर देते हैं। अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हमने जैसे ही टेक्स्ट को क्या करा, यहाँ पे लेआउट में जाके अलाइनमेंट कर दिया हमने, लेफ्ट टॉप में कर दिया, लेफ्ट टॉप में मतलब लेफ्ट साइड के ऊपर टॉप में होना चाहिए। फिर हमने क्या करा, लेफ्ट साइड में सेंटर में ही होना चाहिए, लेफ्ट साइड में था सेंटर में आ गया, लेफ्ट साइड बॉटम कर देंगे तो सबसे ज़्यादा नीचे आ जाएगा लेफ्ट साइड में। तो लेफ्ट वाला जो काम था वो समझ में आया आपको। अब सेंटर में देखते हैं, तो सेंटर टॉप में देखते हैं। सेंटर टॉप में क्या हो गया, ऊपर सेंटर होना चाहिए और बीच में होना चाहिए, फिर सेंटर में होना चाहिए पूरा बिल्कुल, बस मतलब सेंटर तो सेंटर। तो ये सेंटर देखिए चारों तरफ से फिक्स हो चुका है। ये जो हमारा बॉक्स है उसके बीच में सेंटर में दिसंबर आ रहा है और बाकी ये सब सेंटर में आ रहा है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, पूरा का पूरा जो टेक्स्ट है वो सेंटर में आ चुका है। फिर आता है सेंटर डाउन पे जो हमारा ब्लो में, तो हमारा जो सेंटर बीच में ही है पर क्या हो गया वो नीचे आ चुका है। तो इस तरीके से आप सेंटर ब्लो यूज़ कर सकते हैं। फिर ऐसे आप ये यहाँ सेंटर वो सॉरी लेफ्ट अलाइनमेंट यूज़ कर सकते हैं, लेफ्ट सेंटर यूज़ कर सकते हैं, लेफ्ट ब्लो यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अलाइनमेंट यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने क्या करा, पूरा सेंटर में रख दिया। देखिए तो बॉक्स के सेंटर में आ रहा है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। फिर आता है टेक्स्ट Direction. Direction क्या होता है, जो हेडिंग होती है उसको आप घुमाना चाहते हो ऊपर नीचे, जैसे इस पर अप्लाई करके दिखा देता हूँ एक बार। जैसे यहाँ पे हमने क्या करा है, Direction इसका घुमाते देखिए पूरा का पूरा ये जो हमारा टेक्स्ट है वो घूम रहा है। ऐसे यहाँ पे अप्लाई करके दिखा देते हैं। ये हमने करा। अब ये टेक्स्ट का Direction मैं चाहता हूँ ऊपर होना चाहिए तो मैंने इसको ऊपर कर दिया।
ये ऐसा जैसा आप चाहें, ये दिसंबर में देखिए ऊपर साइड चला गया है, कैलेंडर इस टाइप में हो गया है। अब मैं इसको घुमाना चाहता हूँ सीधा तो ये सीधा हो चुका है। ठीक, ऑटो फिट विंडो में कर देंगे तो ऑटो फिट कंटेंट में कर देंगे तो ये ऑटो फिट कंटेंट हो जाएगा, ऑटो फिट विंडो तो ऑटो फिट विंडो। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसका जो डायरेक्शन है वो चेंज कर सकते हैं। अगर आप केवल चाहते हैं कि ये जो हमारा एम मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे है इसका हम लोग डायरेक्शन चेंज करना चाहते हैं, हम लोग सेलेक्ट करेंगे टेक्स्ट डायरेक्शन तो केवल एक चीज़ सेलेक्ट होगी। जैसे यहाँ पे हमने पूरा सेलेक्ट करा था इसलिए पूरा हो रहा है, इसका हम लोग घुमा देते हैं। अब हम लोग चाहते हैं केवल जो ये रोल नंबर, नेम और सीरियल नंबर है यही बस घूमना चाहिए, तो हमने क्या करा, इसको टेक्स्ट डायरेक्शन घुमा दिए। देखिए केवल यही बस घुमा है, बाकी सारा जो टेक्स्ट था हमारा वो एग्जैक्ट ऐसे का ऐसे ही है। अब अगर ऑटो फिट विंडो में करेंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ मैंने ऑटो फिट विंडो करा तो क्या होगा, बेनिफिट उसका मिलेगा। ये देखिए अब क्या हो गया, पहले से और कम जगह लग रहा है क्योंकि हमने इसको क्या कर दिया, आड़ा कर दिया, क्योंकि रोल नंबर जो था वो ज़्यादा अलग जगह ले रहा था, तो हमने क्या कर दिया, जब आड़ा कर दिया तो पूरा का पूरा जो इधर लाइन थी वो और कम जगह लेने लग गई। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं कि ये जो हमारा जो टेबल है उसको आप डिजाइन चेंज कर सकते हैं। डिज़ाइन का मतलब जो अंदर टेक्स्ट लिखा है उसका हम लोग फॉर्मेटिंग अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है, ऐसे हम लोग यहाँ पे आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, ये बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये आपको होम के अंदर मिलेगा, जो भी आपको टेक्स्ट के अंदर डिजाइन करना है, बाकी जो टेबल के अंदर डिजाइन करना है, टेबल टूल के अंदर डिजाइन लेआउट दो ऑप्शन है, इससे आप डिजाइनिंग कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं सेल मार्जिन। सेल मार्जिन क्या होता है, जैसे आप ये बॉक्स है, मैंने बताया आपको कि खींच खींच के आप बड़ा कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको डायरेक्ट यहाँ पे सेल मार्जिन का भी यूज कर सकते हैं कि टॉप से आपको कितने सेंटीमीटर बढ़ाना है, बॉटम से कितना बढ़ाना है, लेफ्ट से कितना, राइट से कितना, ये बढ़ा के आप ओके कर देंगे तो वो फिक्स हो जाएगा। ठीक है, अभी आप सोच रहे होंगे करके नहीं दिखा रहे हैं, एक बार करके दिखा देते हैं। मैंने इसको सेलेक्ट करा मार्जिन सेल, अब मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ वन सेंटीमीटर, इसको भी वन सेंटीमीटर, वन लिख देते बस और ओके। देखिए ऊपर से ये बढ़ चुका है। ऐसे हम लोग क्या करते हैं, पूरा अगर वन सेंटीमीटर कर देंगे तो बराबर पूरा एक बॉक्स बन जाएगा। वन सेंटीमीटर, ये भी वन सेंटीमीटर, ओके। तब देखिए पूरा पूरा एक सेल जो है एक ऐसा बॉक्स बन चुका है। और अगर हम इसको ऑटो फिट विंडो में कर देंगे तो ये तो फिक्स ही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, सेल का जो साइज है आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे खींच के या फिर लंबा कर करके आप जितनी ज़रूरत है इस लाइन को इधर उधर करके कर सकते हैं। ठीक है, लाइन को इधर उधर करने का एक वो होता है, आप यहाँ पे जब जाएंगे लाइन में तो आपको दो साइड की तीर मिलेगी तब आप खिसका सकते हैं। अगर आप ऐसे ऐसा करेंगे तो नहीं खिसकेगा। आपको जब लाइन के पास जाएंगे तो क्या होगा, दो तीर बन जाएंगे, आपको तीर जैसे बनेंगे तब आपको खिसकाना है तो वो बन जाएगा डिजाइन। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो हमारा टेबल है उसको आप ये सेल के हिसाब से उसको वो कर सकते हैं, एंड डिफाइन कर सकते हैं या फिर उसको आप चेंज कर सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे सॉर्ट। सॉर्ट क्या होता है, जो आप एग्जांपल के लिए एक हमारा ये बना हुआ नंबर है, एक छोटा सा टेबल है एग्जांपल के लिए। ये आप भूल जाइए कि कैलेंडर है, अभी केवल हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पे कुछ नंबर लिखे हुए हैं। हम चाहते हैं कि जो नंबर है वो बढ़ते क्रम में होना चाहिए, घटते क्रम में होना चाहिए, तो हम लोग सॉर्ट यूज़ करेंगे। जैसे हम लोग अभी पहले टेक्स्ट में यूज़ कर रहे थे, हम चाहते हैं कि जो नंबर सबसे ज़्यादा है वो पहले आना चाहिए और जो कम है वो बाद में आना चाहिए। तो मैंने ओके कर दिया, देखिए तो जो हमारा कैलेंडर था वो अब उल्टा हो चुका है। ये इतने में क्यों अप्लाई हुआ, क्योंकि हम लोगों ने क्या करा है, केवल यहाँ पे सेल ये वाले जो सेल थे उनको सेलेक्ट करा था। हमें अगर पूरा टेबल वो सेलेक्ट करते, यहाँ पे वन नहीं सेलेक्ट करते इसलिए वन में अप्लाई नहीं होता। हम लोग क्या करते हैं, इस पर अप्लाई करते हैं, लेआउट में जाते हैं, शॉर्ट में जाते हैं और यहाँ पे डिसेंडिंग करके ओके कर देंगे। देखिए जो हमारा कैलेंडर था वो उल्टा हो चुका है, 23, 29, 27 ये ऐसा करके ये वन आखिरी में आ चुका है, 2 3 4 5 ये जो है ऐसा उल्टा। यही जो सॉर्टिंग वाला ऑप्शन है इसको हम लोग एक बार अपने जो हमने टेबल बनाया था ये वाली, इसके अंदर अप्लाई करके देखते हैं। अभी जो टेबल है काफ़ी बड़ा दिख रहा है, इसको हम लोग इसको बिल्कुल नॉर्मल लगा देते हैं। डिज़ाइन पे गए, आ, मतलब सेलेक्ट कर लिया, डिज़ाइन पे गए और ये सेलेक्ट कर दिए। तो हमने जितनी भी डिजाइनिंग लगाई थी वो पूरी पूरी हट गई है, अब बिल्कुल नॉर्मल हो चुका है। ये जो हमारा टेबल है वो नॉर्मल हो चुका है, बिल्कुल सिंपल। अब हम लोग इसके अंदर अप्लाई करते हैं, जैसे हम रोल नंबर जो लिखा है इसको सॉर्टिंग करना चाहते हैं कि जो सबसे ज़्यादा पहला नंबर रोल नंबर है वो सबसे ऊपर आना चाहिए, जो सबसे ज़्यादा वाला हाईएस्ट है वो आखिरी में आना चाहिए। तो लेआउट में गए, सॉर्टिंग पे गए और हम लोग चाहते हैं कि ये सीरियल वाइज आना चाहिए, ओके कर दिए। तो ये क्या हो गया, सीरियल में आ गए। हम चाहते हैं कि लास्ट वाला जो रोल नंबर है वो पहले आना चाहिए और जो पहले वाला है वो आखिरी में आना चाहिए। तो हमने क्या करा, सॉर्ट पे गए, डिसेंडिंग में करके ओके कर दिया। तो जो लास्ट वाला नंबर था वो सबसे ऊपर चला गया है और जो बाकी नंबर थे वो नीचे आ चुके हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो नाम भी था वो भी ऊपर चला गया है, क्योंकि रोल नंबर जो 85 था उसका सोनू का था, तो ये नंबर भी ऊपर नीचे हो चुके हैं। हम अगर सॉर्टिंग लगाना चाहते हैं सीरियल नंबर पे, तो सीरियल नंबर पे फिर से सॉर्टिंग पे जाके अगर हम उसको असेंडिंग में कर देंगे तो जो अभी देखिए बढ़ते क्रम में होना, घटते क्रम में है, तो हम इसको बढ़ते क्रम में कर देंगे। देखिए ओके कर दिए, तो जो सबसे कम नंबर है वो सबसे ऊपर आ गया, जो सबसे ज़्यादा था वो आखिरी में आ गया, बाकी ऐसा सीरियल नंबर से चालू हो गया। तो इस तरीके से आप सॉर्टिंग लगा सकते हैं। फिर आता है अगला ऑप्शन कन्वर्ट टू टेक्स्ट। तो ये बहुत अच्छा एक ट्रिक है, आप चाहे तो इसको यूज कर सकते हैं, कन्वर्ट टू टेक्स्ट। ये रिपीट हेडर रो ये इतना यूज नहीं होता है, इसलिए हम लोग इसको अभी कुछ छेड़छाड़ नहीं कर रहे हैं, हम लोग यूज करने वाले हैं कन्वर्ट टू टेक्स्ट। तो इसका यूज करके देखते हैं। कन्वर्ट टू टेक्स्ट में करेंगे तो जो हमारी टेबल है, ये टेबल बनी हुई है, इसको हम लोग क्या करेंगे, एक टेबल बना जाएगा, इसका एक टेक्स्ट बन जाएगा। तो करते हैं, देखते हैं। इसको मैंने करा और मैं चाहता हूँ कि जो टेबल है वो किस तरीके में होना चाहिए, जैसे सीरियल नंबर लिखा है। सीरियल नंबर लिखने के बाद क्या होना चाहिए, एक हैश का वो लगाना चाहिए, हैश लगा होना चाहिए ताकि हमारे समझ में आ जाए कि ये यहाँ से ये जो सीरियल नंबर वाला है वो ऑप्शन खत्म हो चुका है, अब रोल नंबर वाला चालू होने वाला है। तो हम लोग हैश वाला ऑप्शन यूज करेंगे और ओके कर देंगे। देखिए तब क्या हो गया, सीरियल नंबर हो गया, फिर रोल नंबर हो गया, फिर नेम हो गया। मतलब क्या है, ये अलग अलग टेबल का जो वो हेडिंग है वो है। फिर सीरियल नंबर का पहला है, दूसरा, तीसरा, चौथा। अब आप चाहते हैं कि जो हमारा टेबल है वो फिर से ड्रॉ हो जाए। अब ड्रॉ करने के लिए अगर बाई चांस आपने कंप्यूटर में ऐसे सेव कर दिया, सेव करने के बाद अब आपकी लाइट चली गई, आपने बंद कर दिया, अब उसको चाहते हैं कि आप वापस से टेबल फॉर्म में लाए, तो आप क्या करेंगे, टेबल इसको सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप इसको भी सेलेक्ट करेंगे तो नीचे खाली आएगा। अभी मैं चाहता हूँ केवल इतना हो, इसको मैंने सेलेक्ट करा, इंसर्ट पे गया, टेबल में जाएंगे और ये Insert Table में क्लिक कर देंगे। देखिए तो हमारा जो टेबल था वो ड्रॉ हो चुका है केवल बिना कुछ करे। ठीक है, एक बार और करके देखते हैं।
Table सेलेक्ट करा हमने और यहाँ पे लेआउट में गए और कन्वर्ट टू टेक्स्ट में कर दिया और ओके। यहाँ पे ओके करने से पहले मैं यहाँ पे अदर में करूँगा क्योंकि मुझे जैसा चाहिए वैसा करूँगा मैं। तो मैं चाहता हूँ एस टाइप में, हैश टाइप में, तो हैश करके और ओके कर देंगे। यहाँ पे अगर मैं स्टार चाहूँ तो स्टार भी लगा सकता हूँ कि हर टेबल का जो कंटेंट है उसके बाद स्टार होना चाहिए। देखिए यहाँ पे ये बन चुका है। अभी मैं चाहता हूँ एक और नाम ऐड होना चाहिए, यहाँ पे मैं ऐड करना चाहता हूँ सिक्स नंबर। तो सिक्स नंबर हुआ, फिर इसके बाद एक लाइन होनी चाहिए, मतलब ये सीरियल नंबर हो गया, फिर इसके बाद उसका रोल नंबर हो गया, रोल नंबर हो गया एट्टी थ्री, एट्टी थ्री हो गया। फिर आता है इसके बाद स्टार, मतलब एक लाइन और होनी चाहिए, फिर नाम होना चाहिए इसका, तो नाम लिख देता हूँ सुमित। ठीक, अब सुमित हो चुका है। अब हम एक टेबल अब देखते हैं इसको ड्रॉ करके कि टेबल कैसे बनती है। तो हमने क्या करा, इसको सेलेक्ट करा। अब इस बार क्या होना चाहिए, सारा तो आना ही चाहिए, उसके बाद एक सुमित नाम का भी आ जाना चाहिए, बस टेक्स्ट से हमें डॉक्यूमेंट बनाना है। तो हम लोग ने क्या करा, इंसर्ट गए, टेबल में गए, Insert Table में ओके कर देंगे। देखिए बन चुका है। ऐसे ही आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं, आपको ये जरूरी नहीं है कि आप यही वाला यूज करें और यही जब पहले टेक्स्ट को टेबल बनाए फिर टेबल को टेक्स्ट, आप अपने से ही भी डिजाइन कर सकते हैं। जैसे मैंने क्या करा, वन लिखा और स्टार लगाया, फिर मैंने शिवम लिखा, फिर मैंने टू लिखा, फिर स्टार लगाया, फिर शिवम लिखता हूँ। अब मैं इसका टेबल बना के देखता हूँ। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट करा, इंसर्ट पे गया, टेबल में गए और Insert Table. देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे हमारा वन और टू नाम से ये टेबल बन चुकी है। तो आपको इसके लिए कुछ ज़रूरत नहीं पड़ी, आपने नॉर्मल जो टेक्स्ट लिखा था उसको आपने क्या कर दिया, एक टेबल बना दिया। आप इसको आप चाहे तो जैसा चाहें ऐसे डिजाइनिंग कर सकते हैं, आप जो कलर चाहें वो कलर ले सकते हैं, ऐसा आप बना सकते हैं। जैसे ये भी टेबल है, इसको हम लोग चाहें तो टेक्स्ट बना दें, लेआउट में गए, कन्वर्ट टू टेक्स्ट और ओके अदर करके ये। तो आप हर ये जो हमारा टेबल था उसके उसमें स्टार स्टार लगा है, इसका मतलब यही है कि यहाँ पे एक लाइन होगी जो दिखाएगी कि ये यहाँ पे अलग बॉक्स है या अलग सेल है। तो ये आपको समझ में आया होगा कि कैसे टेबल को सेल में बनाते हैं और जो सेल होते हैं ये मतलब टेक्स्ट बनाते हैं और टेक्स्ट को टेबल में कैसे बनाते हैं। तो ये हो गया, आगे बढ़ते हैं। तो आगे आता है यहाँ पे, <clears throat> यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों आया है, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने ठीक से इसको जो कन्वर्ट नहीं करा था, इस वजह से ऐसा हो रहा है। ये आगे हम लोग इसको अगर अच्छे से डिजाइनिंग करेंगे तो ये हो जाएगा। ठीक है, एक बार और करके दिखा देता हूँ, आपको लग रहा हो तो। इसको मैंने सेलेक्ट करा, यहाँ पे जो स्टार वाले थे इसको हमने सेलेक्ट करा और इंसर्ट पे गए और टेबल में जाके Insert Table, देखिए बन चुका है टेबल। ये दिसंबर आ चुका है, ये अलग था इस वजह से नहीं आ रहा था, तो ये हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> लेआउट पे गए, फिर ये कन्वर्ट टू टेक्स्ट हो गया। फिर आता है फार्मूला। फार्मूला बेसिक होता है, इतना हैवी काम नहीं कर सकते आप उसमें, बेसिक ही होता है, आप जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, या फिर घटा नहीं सकते, आप जोड़ सकते हैं बस।
या फिर काउंट कर सकते हैं कितने लोग हैं, कितनी संख्या है, ये नंबर कितने हैं, आप जोड़ के और ये यूज कर सकते हैं। करके देखते हैं, इंसर्ट ब्लॉक करता हूँ और जोड़ के देखते हैं यहाँ पे, या यहाँ पे। तो अब यहाँ पे फार्मूला यूज करेंगे। फार्मूला हम लोग क्या करते हैं, सम एबव, ये क्या है, यहाँ पे और बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। अभी हम लोग केवल सम एबव वाला ऑप्शन यूज कर रहे हैं। सम एबव का मतलब क्या है, ऊपर जितनी संख्या है उनको जोड़ के उसका रिजल्ट बता दो। ओके कर दिया मैंने, यहाँ पे दोनों इनको जोड़ने के बाद इतना आएगा। ऐसे हम लोग चाहें तो और भी फार्मूले लगा सकते हैं। यहाँ पे गए फिर एवरेज लगा सकते हैं, काउंट लगा सकते हैं। काउंट करना चाहिए मुझे, ऊपर के जितने वर्ड हैं उनको हमें काउंट करना है। कंट्रोल सी नहीं, कंट्रोल एक्स इक्वल काउंट और एबव, ओके। तो ये काउंट करके हमें बता दिया कि यहाँ पे कितना है, तीन और ये दो पाँच। तो ये काउंट वाला ऑप्शन था इसलिए इसने काउंट करके बताया, ये ऐड वाला सम वाला ऑप्शन था इसलिए उसने सम करके बताया। तो यहाँ पे कुछ बेसिक बेसिक ऑप्शन दिए हैं काउंट करने का, ये डिफाइन करने के लिए, एवरेज निकालने के लिए। तो ये आप आराम से इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। और अभी लेआउट वाला ऑप्शन भी खत्म हो चुका है, कन्वर्ट वाला, ये सारा ऑप्शन मैंने बताया। वीडियो ये इस बार का बहुत बड़ा हो चुका है, तो ऑप्शन भी बहुत सारे हमने इसे पढ़ा है। तो आपको क्या करना है, इसको प्रैक्टिस करना है। और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe जरूर करेंगे। और अगर आपको कोई सवाल है या क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके, हमारा WhatsApp number, Telegram number, Signal और सब दिया हुआ है, तो आप यूज करके हमें क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर हमें बाकी Social मीडिया में Follow कर सकते हैं। तो वीडियो पहले ही बड़ा हो चुका है और मैं ऐसा बता रहा हूँ, तो अभी बस इतना ही। धन्यवाद।